आप तुम्ही का स्वागत है National Testing Agency ने एक important notice जारी किया है जिसके बारे में आप तुम्ही को बताने वाला हों सुरू करते हैं चैनल को सब्सकाइब कर लिजे सब्सकाइब कर लिने से आप तुम्ही को प्रते हैं स्टेट्स के बारे में एक फर्स्ट सेट में यानि अभी जो application form का last जो submission है उसके पहले fill up करना है और second set जो होगा लिखाए कि this second set of information needs to be filled up by the candidates before the declaration of result और downloading of a scorecard during the period that would be notified separately through need using portal in due course यानि फ्रेंड अभी जो application form start हुआ है इसमें जो information आप सुभी से मांगा जा रहा है वो तो आपको information आप सुभी को देना ही है लेकिन second set यानि result के पहले भी आप से हो सकता है कुछ information या कुछ document आप से फिर NTA मांगे वो भी आपको देना पड़ेगा upload करना पड़ेगा तो इसको दो भाग में divide किया गया है वही information दिया है कोई बात नहीं फर्स्ट जो set है उसको आप easily fill up करें आगे यहाँ पे देखें कुछ और information आप सुभी को बता है तो पता नहीं आपको पता है भी या नहीं जैसे आप from कल से start है 6 अगस्ट last date है 7 अगस्ट तक payment करना है और इसमें correction जो start होगा 8 अगस्ट to 12 अगस्ट तक रहेगा 8 अगस्ट से 12 अगस्ट के बीच में आप तो भी correction कर सकते हैं अगर कुछ गलती होता है तो announcement of CT of examination 20 अगस्ट को जारी किया जाएगा और admit card जो है exam के 3 निन पहले release कि जाएगा और date of exam आपको पता है कि 12 सफ्टमबर 12 सफ्टमबर को है ठीक है संडे है 180 मिनट्स में आपको कोशन करने हैं और 2 बजे से 5 बजे मतलब यह मिड़े में है आफ्टरून में exam होंगे 2 बजे से लेकर 5 बजे तक exam होंगे ठीक है और बाकी जो है रिजल्ट के बारे में OMRC के बारे में वो आगे information दिया जाएगा तो कुछ important information था मैंने आप तुम भी किसा शेर कर दिया और अगर कोई भी doubt है तो आप तुम भी मुझसे पूछ सकते हैं Instagram को follow कर ले वहाँ पे अब मैं आप तुम भी doubt जो भी पूछेंगे वहाँ पे मैं बताऊंगा अब क्लिक नह थेंक्स फोर चुम वडियो